जय हिंद दोस्तों, online learning steno चैनल में आप सभी का स्वागत है। 80 शब्द प्रति मिनट की गति से जो संपादकीय डिक्टेशन बोली जाएगी उसकी सभी डिफ़िकल्ट आउटलाइन हमने यहाँ पर लिख दी है। सारी आउटलाइन ऋषि प्रणाली में बनाई गई हैं। दोस्तों, ये सभी आउटलाइन आप हमारे What's App Group या Telegram Group से भी ले सकते हैं, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए शुरू करते हैं 80 शब्द प्रति मिनट। स्टार्ट। कुछ काम धंधे ऐसे होते हैं जिनमें हर वक्त हादसे की आशंका बनी रहती है, इसलिए उनमें सतर्कता और सुरक्षा संबंधी उपायों का गंभीरता से पालन ही सबसे कारगर तरीका माना जाता है। मगर हमारे देश में औद्योगिक सुरक्षा संबंधी नियम कायदों को किस तरह ताक पर रखकर बहुत सारे कल कारखाने चल रहे हैं, यह छिपी बात नहीं है। इनकी मनमानियों पर नज़र रखने वाले अमले आंखें बंद किए रहते हैं। उनकी आंखें तब खुलती है जब कोई बड़ा हादसा हो जाता है, तब कुछ दिन की सतर्कता और नियम कायदों के पालन में बरती जाने वाली लापरवाहियों के खिलाफ कड़े कदम उठाने का दम भरने के साथ फिर से आंखें बंद कर ली जाती है। इसी का नतीजा है कि कल कारखानों में हादसों और उनमें काम करने वाले मजदूरों की मौत का सिलसिला थमने का नाम नहीं लेता। तमिलनाडु के कांचीपुरम में एक पटाखा कारखाने में लगी आग में नौ मजदूरों के मारे जाने और बारह के गंभीर रूप से घायल हो जाने की घटना उसी की एक कड़ी है। इस तथ्य से कोई अनजान नहीं कि पटाखों के निर्माण में अति ज्वलनशील पदार्थों का इस्तेमाल होता है। उनके कारखानों में लापरवाही का मामूली चिंगारी भी भयावह रूप ले सकती है। फिर भी ऐसे हादसे हो जाते हैं तो जाहिर है कि उनमें ज़रूरी सुरक्षा मानकों का पालन नहीं किया जाता।
हर घटना के बाद यह सवाल उठता है कि आखिर सरकारें पटाखा बनाने वाले कारखानों में मजदूरों की सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम करने में कैसे विफल है। दक्षिण भारत में पटाखे का निर्माण बड़े पैमाने पर होता है। इनमें ज़्यादातर काम मजदूर हाथ से करते हैं। पटाखे बनाने से लेकर उनके भंडारण तक इस काम के लिए उन्होंने कोई विशेष प्रशिक्षण नहीं लिया होता है। इसी का लाभ अक्सर कारखाना मालिक उठाते हैं। हालांकि पटाखा बनाने के लिए लाइसेंस लेना पड़ता है, उससे संबंधित नियम कायदे बहुत सख्त हैं, फिर भी कारखाना मालिक सुरक्षा मानकों की अनदेखी करने से बाज नहीं आते। फिर जो कारखाने चोरी छिपे चलाए जाते हैं, उनसे भला नियम कायदों के पालन की कितनी उम्मीद की जा सकती है। औद्योगिक हादसों पर लगाम ना लग पाने की एक बड़ी वजह यह भी है कि उनमें मारे जाने वाले लोगों के लिए मुआवजे का कोई स्पष्ट प्रावधान नहीं है। दूसरे देशों में औद्योगिक हादसों पर इतना कड़ा जुर्माना है कि हर कारखाना मालिक उससे बचने के उपाय करता है। हमारे यहाँ अक्सर हादसे के बाद प्रशासन खुद कारखाना मालिक और मारे गए मजदूरों के परिजनों के बीच समझौता कराकर कुछ मुआवजा दिला देता है। बड़ा हादसा होता है तो कई बार सरकारें भी कुछ मुआवजा दे देती हैं। स्टॉप।